मुझे खबर मिली कि एक अधिकारी का फोन आया कि आपकी गिरफतारी हो सकती तो मैंने उनसे कहा कि फांसी चड़ा दीजिए लेकिन अगर मुख्यमंत्रिये सोचते हैं कि मैं डड़ जाओंगा तो मैं नहीं ड़तूँगा गोरकपूर की जंता से गटबंदन होगा तो मैं तो मेरेट अभी आया हूँ मुझे अभी परटी का आदेस हुआ है कि आपको गोरकपूर सदर लड़ना है और मैं भीमार्मी और अजार समाज परटी का जो आदेस है हमारे नेताओं का मैं उसका संबान करूँगा और मैं गोर परटेस में सही उसके लिए सिरफ एक वे सक्स धिम्मदार है वो है Merkhin मंतर-योग्याइचना और जिनोंने मेरी बेहन के सवक को रात को धाई बजय जलाया जिनोंने जिनके संडक् allerdingsन में प्र्याग राज में मेरे परिवारिके चार लोग के हथ्या होती है जिनमें दो माँ बेटी जो होती उनके साथ सामुई क्रेप होता है और आरोपी सर्याम घुमते हैं जिनके राज में यहाँ CNPR NRC में अंदोलन करने पाले मुसलिम भाईयों को 20 लोगों को एक दिन में कतल कर जा जाता है जिनके राज में जो है उनत्या सिक्सक बरती में आरक्षन का घोटाला होता है और नियाय माँगने पे बेहन बेटियों पे लाठी पड़ती है अगर रोजगार के लिए नौजमान जाता है तो उनको लाठीों से फीट के जो है गाले दे के भगाया था ऐसे मुख्यमान जाने देंगे इसलिए मैं पार्टी के आदेश का समान करते हैं वहाँ चुनाओ लड़ेंगे क्या इसी अर्टी रहेगी आपकी इस तरीके से उनका मकाबला करने के लिए कुछ है नहीं जब चुनाओ शुरू होगा तो मुख्यमान जी किसी और जगा जाई नहीं पाएंगे वहीं चुनाओ लड़ेंगे और अभी अभी मुझे ख़बर मिली कि एक अधिकारी का फोन आया कि आपकी गिरफतारी हो सकती तो मैंने उनसे कहा कि हासी चड़ा दीजिए लेकिन अगर मुख्यमान जी सोचते हैं कि मैं ड़ड़ जाँगा तो मैं नहीं ड़ड़ेंगे का प्रत्यासी होने के नाते हैं हम मजबूतर चुनाओ लड़ेंगे और उनको ज़स्ते हुरा रिखते जूबalo तो अब भी लड़ूगा और मैं तो कहता हूं जनता को इन फ़र्जी नेताओ को छोड़ना चाहिए जो सिरफ स्थ चुनाओ के समय उनसे वोट मांगने आते हैं तो फरजी नेताब के तो करें उन तमाम लोगों को जो चुनाओ लड़ने के लिए और कहने कि हमें वोट दें जनता को उनको वोट देनी चाहिए जो उनके लड़ते हैं और अब जनता मोका वर्णा चुनाओं के बाद जनता फिर यह कहेगी कि हमसे गलती होगी अग्लेश यादो है कि बाद पूर इस वार जोरक पूर की जनता से गटवान दनो